सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सब लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Accuzon1gInjecton के बारे में। हम बताएंगे इसके ढेर सारे फ़ायदे के बारे में, इसके कंपोजिशन के बारे में, साथ ही दोस्तों इसे किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है, क्या इसके इस्तेमाल करने से पहले हमें डॉक्टर की पर्ची लेनी चाहिए, जानेंगे इसके बारे में सब कुछ इस वीडियो में। तो दोस्तों बने रहें हमारे साथ इस वीडियो में शुरू से अंत तक और इस वीडियो का फ़ायदा उठाएं। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना गवाते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि दोस्तों आपको स्क्रीन पे एक छोटा सा वाइट कलर का कागज़ का कार्टन दिख रहा है, जो कि है दोस्तों Accuzon1gInjecton, जो कि दोस्तों I am और, और आई we use only है, यानी कि इसे हम I am यानी कि मस्कुलर भी इस्तेमाल कर सकते हैं और आई वी मतलब कि इसे वेंस यानी कि नसों में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें दोस्तों इस Accuzon1gInjecton की कंपनी की, तो ये दोस्तों मैक्लियाड फार्मास्यूटिकल्स रिलेटेड कंपनी द्वारा इस प्रोडक्ट को मार्केट में बेचा जाता है और इस 1 ग्राम इंजेक्शन के दोस्तों प्राइस होती है पचास रुपये के लगभग होता है। और बात करें दोस्तों इसकी कंपोजिशन की, तो दोस्तों इसमें सेफ्ट्रियाक्सोन सोडियम मिला हुआ है 1 ग्राम। दोस्तों ये कई वेरिएंट में मार्केट में उपलब्ध है, जैसे कि ढाई सौ एम जी और पाँच सौ एम जी, वन ग्राम और डेढ़ ग्राम के भी पैक में ये मार्केट में उपलब्ध है। तो चलिए दोस्तों बात करें इस Accuzon के ढेर सारे फ़ायदे के बारे में। दोस्तों ये एक इंजेक्शन, एक एंटीबायोटिक इंजेक्शन है, जो कि तमाम तरह के बैक्टीरियल इन्फेक्शन को क्योर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। पहले दोस्तों हम जान लेते हैं कि हमें इंजेक्शन की ज़रूरत कब पड़ती है। दोस्तों जब हम किसी मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं और उस मेडिसिन से हमें कोई रिस्पॉन्स नहीं मिलता, तो उन्हीं कंडीशन में दोस्तों डॉक्टर लोग इंजेक्शन प्रिस्क्राइब करते हैं, जिसके मात्र 3 से 4 इंजेक्शन लगवाने से हमारी समस्याएं बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाती हैं। तो दोस्तों ये एंटीबायोटिक एक इंजेक्शन है। तो दोस्तों इसका इस्तेमाल फीवर में, जैसे कि Typhoid का फीवर हो या फिर दोस्तों वायरल फीवर में भी इसका काफ़ी अच्छा काम है। साथ ही दोस्तों इसे ज़्यादा खांसी आने पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, या दोस्तों निमोनिया की शिकायत है या फिर अस्थमा की शिकायत है, उन कंडीशन में भी इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आप के यूरिन आ, मतलब कि यूटीआई इन्फेक्शन की शिकायत है, उन कंडीशन में भी इस injection का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों पेट के इन्फेक्शन, फेफड़ों के इन्फेक्शन, गले के इन्फेक्शन, टॉन्सिल के इन्फेक्शन या बार बार मुंह के पकने की समस्या को दूर करने के लिए दोस्तों इस injection का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों अगर आपकी आंतों में किसी तरह के छाले पड़ गए हों या किसी तरह का इन्फेक्शन हो गया हो, उसे भी क्योर करने में ये काफ़ी मदद करता है। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, अगर किसी का लीवर काफ़ी इफ़ेक्टेड है, जैसे कि संक्रमित है आपका लीवर और अच्छी तरह से आपका लीवर वर्क नहीं कर रहा है, तो लीवर के इन्फेक्शन को भी दूर करने के लिए इस injection का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों अगर किसी को कान में इन्फेक्शन है या फिर आँख में इन्फेक्शन है, उन कंडीशन में भी इस injection का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, स्किन के इन्फेक्शन में भी ये काफ़ी अच्छा काम करता है। जैसे कि अगर आपके स्किन पे फोड़े फुंसी हैं जो कि जल्दी ठीक नहीं हो रहे हैं, या दोस्तों आपका एक्सीडेंट वगैरह हो गया है जिससे आपका स्किन पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है, कट फट गया है, तो उन तरह के घाव को रिपेयर करने के लिए भी दोस्तों इस Accuzon1gInjecton का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों ये साथ ही दोस्तों ये ऑपरेशन वगैरह जो होते हैं, जैसे कि पथरी का ऑपरेशन हुआ या फिर अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ, फिर या सिजेर सिजेरियन डिलीवरी होती है, यानी कि ऑपरेशन द्वारा जो डिलीवरी किया जाता है, उन तरह के ऑपरेशन वाले घाव को भी सुखाने में यह काफ़ी मदद करता है। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, जो जो लोग आग वगैरह से जल जाते हैं और स्किन पूरी तरह से डैमेज हो जाती है, उन स्किन को रिपेयर करने के लिए भी दोस्तों, यानी कि सुखाने के लिए, घाव को सुखाने के लिए इस injection का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, इस injection का इस्तेमाल डायरिया के कंडीशन में भी इस्तेमाल किया जाता है। इसके साथ दोस्तों मीकासिन 500 सौ एम जी जो injection आता है वो भी एंटीबायोटिक होता है। दोनों मिलाकर डायरिया के कंडीशन में इस injection को इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए दोस्तों बात करें, ये तो थे इसके फ़ायदे के बारे में। अब बात करें वन ग्राम Injection किन के लिए आता है और इसे किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों वन ग्राम Injection जो है बारह साल से ऊपर के बच्चों में इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि बारह साल से ऊपर बच्चे हों या फिर एडल्ट लोग हों, दोनों लोगों में इस injection का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इस पे लिखा हुआ है I am और, और आई वी, यानी कि दोनों तरीके से इस injection को हम अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये वन ग्राम Injection है। अगर किसी व्यक्ति या बारह साल से ऊपर के बच्चों में I am हम इस्तेमाल करते हैं तो काफ़ी पेन होता है, यानी कि जिस जगह पे हम injection लगाते हैं वहाँ पे बिच्छू की बिच्छू की दर्द, बिच्छू जो काटता है उस तरह का भयंकर दर्द होता है। इसलिए दोस्तों वन ग्राम Injection कभी भी I am ज़्यादातर डॉक्टर यूज़ नहीं करते हैं, क्योंकि पेशेंट को काफ़ी दर्द का सामना करना पड़ता है। इसलिए दोस्तों इसे आई वी ज़्यादा अच्छा माना जाता है इस्तेमाल करना, यानी कि नस में डायरेक्टली इसे लगा दिया जाए तो मरीज़ को पेन नहीं होता और अच्छी तरह से लग जाता है। तो बात करें दोस्तों इसके डोज़ के बारे में, तो दोस्तों इसका जो डोज़ है एक से दो injection दिन भर में लगता है, यानी कि अगर हल्की फुल्की समस्या है तो आप इस injection को दिन भर में एक बार लगवा सकते हैं। अगर ज़्यादा समस्या है तो आप इसे दो बार भी दिन भर में लगवा सकते हैं और इस injection को पाँच से दस दिन कंटिन्यू भी लगवा सकते हैं। बात करें दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट की, तो दोस्तों इसके देने से बहुत से लोगों में जो ये साल्ट सूट नहीं करता, उन्हें एलर्जी की शिकायत होना या लाल लाल चकत्ते उभर आना या फिर घबराहट होना। दोस्तों इसे आईवी जब दिया जाता है तो कुछ पेशेंट में देखा जाता है कि उन्हें चक्कर आना, वोमिटिंग होना या पेट में दर्द होना या मुंह का सूखना या घबराहट होना, तो इस तरह के कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो कि सभी लोगों को नहीं होता। तो यह था दोस्तों Accuzon1gInjecton के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके मन में कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।